हेलो फ्रेंद्स वल्कम टु माँ चानल इंजल्स अफ ब्लेस और मैं लॉट आई हूँ आप लगों के लिए टेरो प्रसोराकल रीडिंग वीडियो के साथ आज का टॉपिक जो है वो है त्री मन्स फ्रॉम नाव तीन महिने आज से आज की डेट आप देख लो यह टाइमलस र देख रहे हो उसके बाद के तीन महिने ठीक है वीडियो के डेट के साथ से देखने का कोई कंपल्शन नहीं है आप जब आज की डेट आप देखो किस दिन पर आप यह देख रहे हो वीडियो और उसके बाद के तीन महिने के लिए यह आपको रेजोनेट करेगा ठीक है तीन 3 months में क्या-क्या बदलाव आएगा 3 months में क्या-क्या changes आएगे क्या-क्या अच्छी चीजे होंगी क्या-क्या release कर रहे हो आप क्या-क्या achieve कर रहे हो कौन सा success आ रहा है कौन से difficulties आ रहे हैं क्या है 100% honest reading में करने वाली हूँ ठीक है अगर कुछ difficulties दिखती है तो वो भी आपको clearly बत कर सको चेंज कर सको है ना future अपने हाथ में होता है वो आप चेंज कर सकते हो अपना present चेंज करके तो उसे साप से आप अपनी lifestyle चेंज कर सकते हो या फिर जो भी decision making है वो चेंज कर सकते हो problems अगर दिखाई देते हैं तो मैं जरूर बताऊंगी ताकि आप उनको avoid कर सको ठीक है let's start with today's reading देखते हैं 3 months from now आपके लिए क्या messages है क्या क्या हो रहा है आपके life में अरेकल से start कर देखते हैं 3 months अप से क्या हो रहा है ठीक है कुछ affirmations लगे कुछ remedies लगे तो मैं बताती जाओंगे आपको नहीं हो से इंजल स्पिरिट गाइब तो मैं हल्प कीजिए 3 months from now क्या हो रहा है infinite abundance ठीक है journey by moonlight stepping into power ओके काफी अच्छी लग रहे हैं आपकी नेक्स प्री मंग्स प्री मंग्स इनिवर से इंजल स्पिरिट गाई समय बताईए क्या changes रहे हैं क्या बदलाव आ रहे हैं नेक्स प्री मंग्स कैसे होने वाले हैं मैराश्यों के साब से बताऊंगी तो आपको रेजोनेट होगा ही होगा आपका पॉइंट गेट्स ओफ ट्रायम पैशन और प्लेजर अर देखते हैं कि यह तो मनी कर्स विद्वस पीस बीस पेसिए फिक वन वन कर्स सबसे पहली चीज जो दिखाए देती है आपके लिए एक न्यू इंकम सोर्स आता हुआ दिखाए दे रहा है अगर आप अभी कुछ काम नहीं करते हैं आप कुछ स्टार्ट करना चाह रहे थे कुछ बिगिनिंग था आपका न्यू बिगिनिंग था मनी से रिलेटेड तो डेफिनिटली ये दिखाए देता है आपके लिए कि आप इस वक्त में ये तीन महिनों में कुछ ऐसा जादू होने वाला है कुछ ऐसा अपॉर्शनिटी आपके लाइफ में आने वाला है जिसकी वज़े से आप एक नया इंकम सोर्स अतनी लाइफ में लिया पाओगे भले ही आप वो नया कुछ स्टार्ट करना चाह रहे हो अभी आप इंकम सोर्स आपका कुछ भी नहीं है आप स्टार्ट करना चाह रहे हो ये सिनारियो आपका हो सकता है या फिर हो सकता है कि आप अलरड़ी कमा रहे हो पर आप कुछ एक नया ढूंड रहते हैं यह कोविड वगरा की वज़े से हर इंसान जो है एक साइड बिजनेस जो कहते हैं वो ढूंडने की कोशिश कर रहा है तो आपका भी हो सकता है कि इसमें इस वक्त में काफी अच्छे आपके लाइफ में आए money related, finance related और एक नया source of income आपके लाइफ में आता दिखाई दे रहा है जिसकी वज़े से life काफी change हो जाएगी अफकोस जब पैसा आता है आजकल जिंदेगी ऐसी हो गई है न गाइस की पैसे के बिना कुछ कुछ नहीं हो पाता है हमारा अभी बार्टर सिस्टेम तो नहीं रहा कि यह दिया वो लिया है न अभी money बहुत important पार्ट हो गया है life का और उसकी एक भले अभी abundance में मतलब करोड़ पती ना हो पर हम हर एक की जिंदगी में पैसा थोड़ा बहुत तो चाहिए ही होता है सबको तो उससाब से आपकी life में मुझे काफी abundance हाता हुआ एक नया source of income आता हुआ दिखाई दे रहा है next three months में तो keep your eyes open अपनी आखे जो है खुली रखे आपके intuitions जो है वो उपन रखे ताकि जो भी opportunity आए आप अच्छी opportunity जो आए वो फटा-फट से आप पिक कर पाओ ठीक है I also see आपकी जिंदगी में एक miracle आ रहा है अगर आप लोग में से कोई ये बहुत specific लोगों के लिए है ये point हरे को resonate नहीं होगा बट अगर आप conceive करना चाह रहे उनके लिए काफी अच्छा वक्त ये मुझे next three months आपके दिखाई देते हैं आपके chances conceiving के इस वक्त में काफी high है और बाकी लोगों के लिए जो conceive अगेरा नहीं करना चाहते है अगर आपके बच्चे है तो चोटे बच्चे अगर पात साल से दस साल से चोटे हैं तो उनके सा जो बड़े ज्यानी भी नहीं कर पाएंगे ऐसा solution दे जाते हैं तो आपके आसपास अगर बच्चे है या इसा जो कोई भी छोटे बच्चे आपके आसपास है वो आपके लिए कुछ अच्छा काम करते हुए आपके लिए अच्छा गाइडंस देते हुए बातों बातों में अगर वो कह रहे हैं कि ये इंसान अच्छा नहीं है ये अच्छा है जो भी है उनकी बाते थोड़ा सा ध्यान से सुनिए क्योंकि शायद उनका ये next three months में उनकी कोई एक बात आपके लिए बहुत resonate हो जाएगी और guidance उनका भले उनको ना समझ आता हो कि वो गाइड कर रहे है आपको बच्चे जो है वो guardian angels के बहुत करीब होते हैं हम जब 10 साल तक हम होते हैं तो हमारे guardian angels हमारे साथ बहुत connected रहते हैं तो उनकी तरफ से message आने के लिए बच्चे भी आपको शायद कुछ ऐसा hint आपकी life में दे दे तो उनकी बाते थोड़ा सा ध्यान से सुनना I also see आप लोगों के लिए आप इस वक्त में जो decision नहीं ले पा रहे हो तीन मन्त, त्री मन्स में वो decision लेकर आप success की तरफ बढ़ चुके होंगे त्री मन्स में आपको वो change दिखाई देता है यानि कि ये एक देड मन्त में आप decision लोगे और उस decision की वज़े से आपकी life में काफी power आएगी अभी जिस चीज को लेकर confused हो ना, like कुछ भी हो सकता है कि मैं नया business start करूँ या ना करूँ मैं इस इंसान से शादी करूँ या ना करूँ या फिर अभी मुझे divorce लेना है तो मैं divorce लूँ या ना लूँ ये कोई भी confusion हो सकता है मैं wait करूँ या move on करूँ या फिर मैं ये education मुझे pursue करना है तो ये करूँ ना करूँ ये career मुझे change करना ये करूँ या ना करूँ जो भी आपका question है जिसमें भी आप अभी confused हो फिलाल में आप उसका decision ले चुके होंगे और उस decision की वज़े से काफी power आपके life में आई हुई है ये दिखाई देता है next three months में तो definitely अभी उस decision का stress मत लीजे क्योंकि आप अच्छा ही decision लेंगे और सही रास्ते पर ही जा रहे हैं ठ कि आपको pros and cons की list बनाने है करें कि ये करता हूँ तो ये result होगा वो करता हूँ तो ये result होगा अगर ये करूंगा तो इसकी side ये अच्छी है ये बुरी है वो करूंगा तो ये अच्छा होगा वो बुरा होगा तो ये pros and cons की list बनाओ decide करो आपको क्या करना है युनों percentage wise दिख भी लगाओ, दिमाग भी लगाओ and planning proper करो इस वक्त में आपके confusion को answer करने के लिए but 3 months में आपने वो decision अलरड़ी ले लिया है और आप successful हो उस decision को लेकर, काफी powerful हो आप उस decision को लेकर, यह definitely दिखाई देता है आपके लिए, ठीक है सक्स, जैसे मैंने कहा आप लोगों को उस power की वज़े से उस decision की वज़े से आपकी जिंदगी में काफी power और success आता दिखाई दे रहा है ठीक है, कई बार हमारे जिंदगी में हम decision लेने के लिए delay, delay, delay करते रहते हैं और उस delay की वज़े से क्या हो रहा होता है हमें जब बस push कर रहे होते हैं कल लेते हैं, कल देखते हैं अभी ठीक है situation, अभी इतनी भी खराब नहीं है situation तो हम खराब होने तक का यह पर पानी मू तक आने का वेट करते हमेशा पहले हाथ पैर नहीं मारते हैं दूबने आते हैं तब हाथ पेर मारते हैं तो ये situation अपने life में create मत करो ठीक है next three months में definitely आपको decision लेकर success की तरफ जा रहे हो अभी मैं आप लोगों को कह रही हूँ ना कि success आ रहा है फिर अभी tension नहीं है आपको है ना success आ रहा है खुशियां आ रही है आप अचीव कर रहे हैं अपनी life को और कल-कल पे decisions रहते हैं वो आज करो ताकि next three months में वो power आप experience कर पाओ अपनी जिंदगी में क्योंकि आप powerful दिखाई देते हो successful दिखाई देते हो ये next three months में and money related भी opportunity आ रही है तो definitely pick it up ठीक है next three months जो होने वाले हैं आप अपने उपर focus कर रहे हो यानि कि आपके love life में specifically मैं कहूंगी कि आपको प्यार अगर आप करते हो प्यार तो आपको उस प्यार से क्या चाहिए यह आपके दिमाग में clear होने वाला है है न हम लोग प्यार करते हैं generally लोग प्यार क्यों करते हैं जब उनको प्यार की कमी महसूस होती है या फिर जरूरत महसूस होती है या फिर सामने वाला जो है वो आपको लगता है कि बहुत प्यार कर रहा है हमें बट relationship में आगे बढ़कर क्या होता है? वो प्यार आपको लगता है कि change हो रहा है, खतम हो रहा है, revive करने की जुरुरत है तो इनसान अपने आपको भूल जाता है उस प्यार में, उस relationship में और कभी-कभी हम बहुत जादा दे देते हैं या फिर बहुत जादा ले लेते हैं balance नहीं रह पाता, तो आपका इस वक्त में आप relationship से क्या चाहते हो या आपको इन 3 months में समझ में आता हुआ दिखाई दे रहा है और आपके relationship में आप एक passion और love लेकर आते हुए दिखाई देते हो ये next 3 months में there is a good chance कि आपके relationship life जो है अभी अगर आप separation में भी हो या फिर जो भी हो पर 3 months में आप दिखाई देते हो कि एक passionate relationship में आप हो जहां पे आपको सिर्फ love नहीं, pleasure भी है यानि कि आप खुश भी हो, satisfaction भी है उस relationship में आप ये relationship देखना है कि कोई ex return आता है अपकी जिंदिगी में यानि कि जैसा आप manifest कर रहे हो वैसा होगा आपके love life में अगर ex को manifest कर रहे हो तो ex आ सकता है, अगर new love manifest कर रहे हो तो new love आ सकता है पर आपके life में definitely एक passion मुझे दिखाई देता है और मैं generally ये topic मेरे channel पर avoid करती हूँ बट ये क्योंकि दिखाई देता है, बहुत specific hints आ रहे हैं तो मैं ये चीज़ बताना चाहती हूँ आपको sexually भी आप काफी satisfied, happy and passionate in next three months में दिखाई देते हो, next three months के बाद आप दिखाई देते हो, passionate and love, love जो होता है न, love फिर आगे बढ़के वो intimacy बन जाता है तो वो intimacy में आप काफी खुश दिखाई देते हो, अपने partner के साथ, काफी करीब उनके आप दिखाई देते हो, ठीक है I also see एक main चीज जो दिखाई देती है, आप आगे बढ़ रहे होगे, three months में आपको अगर लग रहा है न, कि ये अभी मैं अटका पड़ा हूँ, अटक गया हूँ, आगे नहीं बढ़ रही जिंदगी तो ये next three months में आप आगे बढ़ते डेफिनेटली दिखाई दे रहे हो, तो अगर ये tension है आपको की जिंदगी यहीं पर फसी पड़ी है, then no, not at all, आप next three months में काफी आगे बढ़ोगे विलसी टारो क्या कहता है अपके लिए और राश्यों के हिसाब से भी देख लेते हैं next three months from now universe, three months from now क्या हो रहा है तीन महीनों में okay, I need six cards, um, hermit, ten of inspiration, fool, nine of voices, seven of inspirations and emotions, okay, first card जो है definitely Gemini और Ares, यानि कि मिथुन और मेश राश्यों के लिए दिखाए देता है in next three months में आप लोग, आप लोग, आप लोगों का अकेला पंज जिन्दगी का वो दूर हो रहा है okay, यानि जो आप अकेला feel करते हो, ऐसा feel करते हो कि कोई नहीं है साथ में, कोई support करने के लिए नहीं है कोई बात करने के लिए नहीं है, मैं किसे share करूँ बाते, तो वो अकेला पंज आपके next three months में दूर होता दिखाई देता है तो कोई हो सकता है, इंसान आपकी जिन्दगी में आए, हो सकता है, कोई pet आपकी जिन्दगी में आए, कोई भी, but I see कि एक support system आपके life में आ रहा है education की बात आती है, तो मैं angel therapy के बारे में बात करना चाहती हूँ, angel therapy का मेरा batch number 21 शुरू हो रहा है 12th of February से, जाधा time नहीं रहा है अगर आप join करना चाहते हो, तो fees सिर्फ thousand rupees है, इसी course के fees 15,000 तक ली जाती है अगर आपको angel numbers दिखाई देते हैं, feathers दिखाई देते हैं, angels का presence आपको feel होता है अगर आप अपने ancestors के साथ, angels के साथ, archangels के साथ connect होना चाहते हो, उनसे problem का हल खुद रूबरू होके जानना चाहते हो, तो ये course आप जरूर कर सकते हो इस course की fees सिर्फ thousand rupees है और 21 days का लंबा course है, अगर आप join करना चाहते हो, तो नीचे description box में whatsapp number दिया है वाटसाप number है, 7666-157-456, जरूर वाटसाप करना, चीक है नेक्स्ट बढ़ते हैं, लीबरा और लियो राशी, तुला और सीह राशी के लिए आईसी आपके लिए आपके लिए आपके लाइफ का कोई बड़ा burden जो है, वो खतम होने वाला इन नेक्स त्री मंस में यह तीन महिने के बाद आप अपने आपको फ्री पाओगे, फ्रीडम में पाओगे ठीक है, somewhere feel ना कि आप किसी emotional burden हो सकता है, financial burden हो सकता है या फिर mostly कहीं ना कि ने emotional burden दिखाई देता है, मुझे कि आप किसी इंसान को भुला नहीं पा रहे हो किसी इंसान को एक emotional heaviness मुझे feel होता है, यानि कि आप खुशियां भी है life में, बट गम के उपर जादा आप focus कर रहे हो या फिर ऐसा situation है जो आप गम पे focus करना पड़ रहा है, तो उस burden को आप पीछे छोड़कर ये next 3 months के बाद आप काफी अच्छा feel करोगे, free feel करोगे और इन्हों किसी के ऊपर dependent नहीं हो गया, अपने आपके ऊपर dependent हो बस और किसी के ऊपर नहीं ये आपका situation मुझे आगे दिखाई देता है, which is going to be a really good thing for you guys Aquarius, कुंब राश्री और Sagittarius, धनू राश्री के लिए देखते हैं, आपके लिए इन 3 महिनों में एक छोटी सी warning भी है इसमें, और एक message भी है, दोनों चीज़े में बता देती हूँ First तो I see कि आप लोग एक नया start आपकी life में आ रहा है, एक नया beginning आपकी life में आ रहा है काफी अच्छी चीज़ें आपकी life में होने वाली है, यानि कि जिन्दगी को एक अलग नजरिये से जीने का, एक अलग नजरिये से देखने का मौका आपको इस वक्त में इन 3 महिनों में मिलने वाला है एक fresh start मिलने वाला है, पट साथ ही इस वक्त में उनिवर्स आपको कहना चाह रहे हैं कि बड़ी बड़ी risk मत लो, ठीक है, steps ऐसे लो जिनको आप, फिर भी आपने हाथ में power रख पाओ, ठीक है, किसी और के हाथ में power देके, success achieve करने की कोशिश मत करो, कि कोई और मेरे लिए कु वरना है वही अटके रह जाएंगे, फसे रह जाएंगे, बट युनिवर्स आपको कहना चाहरे कि कोई बड़ी risk मत लो, चोटी-चोटी चीजे करो, चोटी-चोटी चीजों से success achieve करने की कोशिश करो, एकदम से, यानि कि सारा पैसा कहीं एक ही जगा पे लगा दिया, या फि Let's move forward Taurus और Cancer, वरुष और करक राशियों के लिए देखते हैं, आपका ये next 3 months जो होने वाले है उसमें आप ये message बहुत strong आ रहा है कि आप stress और anxiety को बाई-बाई कह रहे हो, टाटा बाई-बाई कह रहे हो, कोई भी किसी भी तरह का आपको stress है, anxiety है, depression है, तो उन सारी चीजों क आप यहां पर पीछे छोड़के, इन 3 महिनों के बाद आप फ्री इंसान हो, freedom काफी दिखाई देता है 3 महिने में सभी के लिए, तो stress और anxiety से मुक्त जीवन आप जीने वाले हो, कोई भी stress नहीं है, anxiety ने, जो sleepless nights का अगर आपको issue है, रात को नीन नहीं आती है, tension आता रहता ह है, overthinking है, तो इस वक्त में वो सारी चीज़े clear होने वाली है, बच्छोटे बच्चे की तरह सोने वाले हो आप, and stress and anxiety दूर भागने वाली है आप से, ठीक है, this is going to be a good thing, वर्गो और स्कॉर्पियो, कन्या राशी और वरुष्षिक राशी के लिए दिखाई देता है, कि इस आपके competition जो बने हुए है, ये तीन महीने में आप उनको हरा दोगे, आप जिसके साथ भी competition में हो, चाहे promotion के लिए competition में हो, school में competition, education में competition है, love life में अगर कोई competition है, तो ऐसे आपके competition को आप totally हरा रहे हो, ये तीन महीने में ये दिखाई देता है, अगर कोई negative चीज कुछ करने है, वे completely दिखाई देते हो, यानि किसी भी चीज में आप victory पा रहे हो, आपके competition को zero कर रहे हो, cancel कर रहे हो अपनी life से, तो ये काफी अच्छी चीज है, इस वक्त में याद रखना कि always be grounded, भले ही आप कितनी भी success और जीत हासिल करो, कितनी भी बड़ी, पर हमेशा gratitude रखना, universe क तो thank you कहना नहीं बूलना, okay, last देखते हैं card है, Capricorn, Makar राशी और Pisces, Meen राशी के लिए, आप लोगों कि अगर life में third party का issue चल रहा था, अभी ये चीज बहुत specific है, ठीक है, दोनों message में, दो messages है, दोनों बता देती हूँ, अगर first ये है, कि अगर आपके life में third party का issue चल रहा है, ठीक है, ये next three months में पता नहीं कुछ miracle हो जाएगा, third party के दिमाग का screw जो ढीला हो गया है, वो शायद tight हो जाएगा, but third party आपके partner को छोड़ कर चली जाती, दिखाई ले रही है, okay, third party से related mostly मैं यहाँ पे videos नहीं बनाती, वो मेरे bliss world tarot channel पे बनाती हूँ, तो अगर आपको love life से related आपको यह point resonate हुआ है, तो वहाँ पे जाके videos जो जरूर देखना, next message जो आपके लिए दिखाई देता है, वो यह है कि आप कही ना कहीं कुछ celebrate कर रहे हो, हो सकता है, शादी हो आपकी, engagement हो आपकी, या फिर आपकी घर में भाई, भेन, जो भी है, उनकी, या फिर again कोई किसी भी तरह का celebration मुझे दिखाई देता है, अगर अब रॉड जाने के लिए ट्राइ कर रहे थे तो अब रॉड का कुछ फिक्स होता हुआ है, फिर जो भी है अब आप celebrate कर रहे हो next 3 months में, यह दिखाई देता है, कुछ ऐसा change आ रहा है, जिसके वज़े से, वोग इंटो बी celebrating, ठीक है, तो यह था सभी राश्यू के लिए, अब जन्रल मेसेज भी हो, दो निकाल लेती हूँ मैं, and then we'll stop here, okay, एक काड तो गिरा, I want one more card, okay, ठीक है, we have two cards, first thing जो आपके लिए आया है, it is important right now, आपको यह इंपोर्टन है अभी कि आप, आपके लिए जो सही है, उसे continue करें, और जो आपके दिल में थोड़ा सा भी लग रहा है कि गलत है, उसको discontinue करें, ठीक है, understand करने की कोशिश करो, deeply understand करने की कोशिश करो, कि यह मेरे लिए फाइदा देगा, यह मेरे लिए नुकसान करेगा, ठीक है, यह बहुत छोटी बात है बताने के लिए, but it is very important, जिन लोगों को यह resonate होना है, उनको हो गया होगा, in first click, ठीक है, जिस चीज इट, figure out करने की कोशिश करो, कि यह मेरे लिए सही है, और इस पे मैं time waste कर रहा हूँ, ठीक है, it is important right now, and आप काफी अपने beauty के उपर भी focus करते हों, next three months में दिखाई देते हो Lady Venus आया है आप लोगों के लिए, I also see इस वक्त में आपका, आप अपने challenges उनको face कर रहे हो, इतने time तक मुझे दिखाई देता है कि हाँ, आप face करी रहे थे, पर आपके दिल में कही ना कही एक सवाल था कि यह मेरे से हो पाएगा या नहीं, पर यह next three months में आप challenges अपने face कर र के साथ meditation करने की कोशिश कीजिए, अगर आपके पास amethyst नहीं है, अगर आपको purchase करना है तो मेरे पास आपको मिल जाएगा, आप मुझे personal message कीजिए, मैं आपको दिलवाती हूँ, okay, so this is going to be a very productive next three months for you, next three months are going to be very productive for you, so काफी अच्छे cards आये हैं आपको, and मैं आशा करती हूँ क्योंकि ये सारा reading आपको पूरी तरह से आप claim कर पाऊ अपने जिंदिगी में, क्योंकि बहुत सारे अच्छे cards आये हैं, and हर राशी के लिए भी बहुत deep में काफी अच्छे cards आये हैं, मैं खुद खुश हूँ इस reading से, okay, मैं खुद मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, क् कि मेरे राशियों का जो भी cards आये हैं, वो perfectly मुझे resonate हो रहे हैं, मुझे जुरूर बताना कि आपको भी आपके राशियों के cards और reading resonate हुआ या नहीं हुआ, कैसा लगा आपको वीडियो, साथ ही अगर आप इस reading में जो जो cards आये हैं, वो ऐसे ही आपकी जिंदिगी में हो, वीडियो suggestions ऐसे ही share करना, जैसे आपको लगता है कि ये मेरा problem है, पर ये बाकी लोगों का भी problem हो सकता है, ठीक है, अगर परसनल कोई एक जन का problem है, तो वैसे करना specific, बहुत लोग specific comment करते हैं, कि भाई के साथ reunion कब होगा, अभी सभी के life में भाई के साथ problem है, ऐसा नहीं है, ह Please try to suggest me such topics, जो मैं सबके लिए reading बना सकूँ, ठीक है, सबको दिमाग में रखते कोई, जरूर मुझसे topic share कीजिए, मैं आपको definitely उस topics पे definitely video बनाऊंगे, ठीक है, अगर एंजल therapy जाइन करना चाहते हो, तो WhatsApp कीजिए, 7666 157 456 पे, and like कीजिए video को, comment कीजिए, subscribe कीजिए मेरे चान उसे भी press कर दीजिए, ताकि जब मैं next video upload करूँ, आपको notification आएगा, और आप miss out नहीं कर देंगे, thank you so much, bye bye, enjoy